1994 से मेरी जान पेचान है कौमेट बुद्यदेव बटेचारिया से और अभी ये 50 साल होने वाला है तो कौमेट बुद्यदेव जबसे वो चात्रों युवा नेता थे और बाद में पाटी के नेता बने और बाद में वाम मोर्चे के सरकार में मंतरी और मुख्य मंतरी बने हर दोर पर कौमेट बुद्यदेव बटेचारिया के साथ हमें काम करने का मौका मिला था हमारे पाटी कमिटियों में केंदर कमिटी में हम एक साथ आये थे 1985 में और तब से लेके अखिल बारते पैमाने पर भी कौमेट बुद्यदेव बटेचारिया का हमारे पाटी के नीतियों को और वेचारिक सवालों पर सही एक स्टैन लेने में कौमेट बुद्यदेव बटे योगदान रहा है परचिम बंगाल के लिए कौमेट भुद्यदे बड़ेचरिया जब वो मुख्यमंत्री थे उनकी पूरी कोशिश थी कि बंगाल के आर्थ लिकास के लिए आगे कैसे कदम उठाया जाए उसके लिए उन्होंने उद्योगी करन के लिए जो योजना बनाया व वो लोग समझते हैं कि सिर्फ उनके व्यक्तिगत बात थी वो सही नहीं है उन्होंने पार्टी में पहले इस पौद्योगी नीती के बारे में बहस कराके केंदर कमिटी के स्थर पर हमने उसको अनुमती दी थी उसके बाद उसको लागू करने की कोशिश की ये अलग बात है कि उस प्रयास में विफलता रही है कई कारणों से लेकिन बंगाल के जनता हमेशा याद रखेंगे इस बात को कि कमिट बुद्ध देव अपनी पूरी कोशिश की थी बंगाल के विकास के लिए वो विकास सिर्व आर्थिक विकास का नहीं था बंगाल के सामाजिक और जो सांस्कृतिक जीवन है उसमें भी उनकी बंगाल की प्रकृति के लिए बड़ा योगदान रहा है